आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं अगर एक मेसेज करके बता दे मुझे थोड़ी सी टेक्निकल हिच आप सुन पा रहे हैं मुझे साउंड ठीक आ रहा है आप सुन पा रहे हैं साउंड अच्छा आ रहा है मुझे बस एक टेक्स्ट करके बिल्दी बता दें प्रीज आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं अवाज आ रही है सबसे पहले मैं शुक्रियादा करता हूँ दुर्गा जिसराजी का जिनों ने मुझे ये मौका दिया सेवा करने का और ये उत्सा सिरीज जो वो कर रही है और आज एक सो बाइसवां अध्याय है उसका उनको मैं करता हूँ और उनके उत्सा कि मैं क्या कहूं तारीफ करता हूँ और उन्होंने जो ये काम शुरू किया है बहुत सारे कलाकारों को ये प्लेटफॉर्म दिया है और हमारे जैसे छोटे लोगों को भी याद किया है उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अभी अभी हम सुन रहे थे हमारे बड़े भाई श्री शशी व्याज़ जी को जो इतने प्रेम से उस्ताज शफाद एहमल खांसा को याद कर रहे थे शफाद भाई एक ऐसे इनसान थे कि उनके प्यार मुहबत की कहानिया खतम नहीं होती है मैं भी उन में से एक लखी हूं आदमी जिसको ऐसा कई बार मौका मिला जो हम स्टेज पर ऑफ स्टेज मिलने का बहुत सवभागी रहा मेरा बहुत छोटा हूं से और एक बार नाइन्टी टू में शायद जर विशुदेव जी ने दंडन में एक कारेकरन किया जिसमें पंजीत बिजु महराजी के दांस के साथ में शफाद भी और मैंने साथ साथ बजाया और मैंने अपने छोटे से जीवन में को क्लाकारों को साथ में बैचने के गुश्ताखी की है और उनके साथ बैट करके ऐसा ही लगा कि मेरे बड़े भाई मेरे बड़े भाई के साहत में बैठा हूं और कुर्टे के चॉamous से लेकशन करके हम लोगों सब कुछ जैसे छोटे बड़े भाई का चल रहा था उन्होंने मेरे खुर्ते के बटन लगाया है मैंने उनके खुर्ते के बटन लगाया और बड़े प्यार से उन्होंने मुझे वो सम्हाला स्टेज पर और कई बार उनसे मुलाकात होती रहे क्योंकि वो लंडन अक्सर ही आते थे इसी मकौल की जो बातें थी वो बड़े मज़ेदार होती थी लेकिन गुनी तो बहुत थे वो बहुत ही अच्छे तबलावादक थे और जैसे मैं personally उस्ताद लतीफ अहमद खाल साब को मिस करता हूँ वेसे ही उस्ताद शेफात अहमद खाल साब को भी मिस करता हूँ क्योंकि उन लोग ने दोनों लोग ने ही बहुत कम समय में तबले के दुनिया को बहुत कुछ दिया और हमारी जैसे चोटे तपला वादुकों को बहुत सारी प्रेनाई दी और बहुत कुछ उनसे सीखने को भी मिला कि आफ स्टेज ऑन स्टेज कहीं भी कह लीजिए तो हम उनको याद करते हैं एक दुखत बाद और भी याद आ रहे कि एक बर हम मैं और पापर जी हमारे पिता जी साथ में बजा रहे थे तो उसी दिन खबर आई थी कि शेफात खांसाब नहीं रहे और यह अनॉंस्मन भी मैंन में उनके शाधा में हम उनको याद करते हैं उनके टबले को याद करते हैं और अपने तरफ से यह शाधांजली उनको पेश करते हैं जितने भी बड़े लोग और सभी लोग जो जुड़े हुए हैं आज की इस करेक्षिम से मैं उनका वलकम करता हूं सभी बड़ों को मेरा प्रणाम और आपकी इजाज़त से इजाज़त ले करके मैं थोड़ी दिर अपने घर का तबला बजाता हूं इसलिए मैंने तुरी ताल चुना है क्योंकि हमारी बंदिश्य हमारी पुरानी रचनाएं सब कुछी तीन ताल नहीं है और तबले के बारे में इतना ही कह सकता हूं कि बनारस का तबला जो है मैं चार घंटे जब बजाता हूं तो मुझे ज़्यादा खोशी रहती है क्योंकि बहुत अराम से बजा सकता हूँ, छोटे समय में मुझे थोड़ी सी कटनाईया होती है कि क्या बजाएं क्या नहीं बजाएं और बड़ा विस्तार का तबला है, तो सब कुछ थोड़ा कांट शाट करके करना पड़ता है, तो without further ado, मैं थोड़ी देर आपको तुरी इताल सुना आता हूँ, जिसमें कुछ पुरानी दशनाएं, गत, काइदा, गत, फर्द, रेला, बांट जो बनारस की चीजें हैं, बहुत सारी चीजें जो इतनी common नहीं हैं, वो भी मैं पेश करना चाहूँगा, आपसे आग्यान लेकर के, जो तुरूटी हो शमाकरिये का, I hope the sound is okay, क्य और यही सब सुचल के बजाना पड़ता है, कि आप लोग आशिवाद दे रहे हैं, आशा करता हूँ, लहरे पे आज मेरे साथ आईफोन है, और जब तक की हालात अच्छे नहीं हो जाते हैं, हमसे इन ही से दोस्ती यारी करनी पड़ रही है, तो शमा चाहता हूँ, थोड़ा सा मशीन जैसा काम हो जाता है, थोड़ी देर, त्री ताल, लहरा जाना है, कम है, जाना है, चिंदमा भी देख रहे हैं, मेरा सादर परनाब, सादर चरन सकच, अश्रिबाद दीजीगा, ये स्वतित रहों, जाना हैं, मेरा सादर पान पार्वार, ये संफित रहे हैं, जाना है, जाना है, ये सर्द दीजीजीए झाल कर दो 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 कर झाल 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 कब घाइ सकते हैं अजय है जब पता है झाल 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 झाल